ये शादी नहीं आओ सकती होती कौन हो तुम ये शादी रोखने वाई आखर क्या रिष्टा है तुम्हारा परी की बेहन के साथ मैं आज सब को एक बहुत बड़ा सच बताने चाहरे हैं और वो सच है कि मैं ही परी परीनीटी सीरिल में हमें आई दिन ट्विस्टन टर्स देखने को मिलते हैं लेकिन इस बार जो ट्रैक आने वाला है वो आपको एजब दे सीट पर लाकर रख देगा जिहां वो आपको बता दे कि इस बार कहानी में एक अनेक्सपेक्टेड मोर देखने को मिलने वाला है एक नया प्रुमू सामने आ रहा है जहाँ पर हम देखने वाले हैं कि इस बार राजीव और नीती मिलकर एक बैंक में जाने वाले हैं किसी काम के सिलसले से यह शादी नहीं हो सकती होती कौन हो तुम यह शादी रोखने वाले और इसी बीच यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर इसी सेम बैंक में हमारी पारवती भी आने वाली है जहाँ पर राजीव और नीती मौझूद है और हम प्रोमो में देख सकते हैं कि इस बार नीती जो है हमारी राजीव से बेहर लडाई करते वे नजर आएगी और इस बार नीती जो है वो राजीव से रिक्वेस्ट करेगी कि वो उससे शादी कर ले और यहाँ पर राजीव और नीती को बताता है कि वो उससे कभी भी प्यार नहीं कर सकता क्योंकि वो प्यार सिर्फ और सिर्फ अपनी परी से ही करत लेकिन आपर हमारी नीती ने ये भी क्लियर कर दिया है कि उसका प्यार उसे नहीं चाहिए वो सिर्फ और सिर्फ उसे शादी करना चाहती और इसी वीच आपर राजीव और नीती के बीच काफी जादा बहस बाजी होते वें दिखाई देगी और इसी के साथ आपको बता दो कि कहानी में एक unexpected twist and turns आने वाले जापरन देखेंगे कि बही जिस बैंक में आपर राजीव नीती और पारवती मौझूद है ठीक उसी बैंक में रॉबरी होने वाली है जिहां हम कहानी में देख सकते हैं कि बही किस तरह से इस बैंक में रॉबर्स आ जाएंगे और हो सकता है कि इस बार हमारी पारवती नीती और राजीव तीनों के ही जान खत्री में हो सकती है तो आने वाले एपिसोड में ये देखना दल्चस्प होगा कि क्या राजीव इस बार नीती और पारवती दोनों की जान को बचा पाता या ने और विलाल एपिसोड में हमें देखने को मिल है कि आपर दलजीत और बबली की engagement ceremony चल रही हो और यहाँ पर हमारी पारवती काफ़ी जादा tension में है क्योंकि उसे सबग नहीं आ रहा है कि उसे ऐसा क्या करना चाहिए जिसकी वज़े से यह engagement ceremony को रोक सके क्योंकि आपर पार्वती अपनी बेहन बबली के जिन्देगे को बरबाद नहीं होने देना चाहती है और इसी के साथ एपिसोर में हम देखने वाले कि भई हमारी पार्वती के सामने अब कोई भी रास्ता नहीं बचा है और कोई भी ऑप्शन नहीं है जिसकी वज़े से आपर पार्वती ने एक बड़ा फैसला लिया है जी आने वाले पिसोर में हम देखने वाले कि भई इस बार पार्वती अपने सच्चाई सभी घरवालों को बताएगी जिसकी वज़े से हो सकता है कि ये इंगेजमेंट रुख जाय जी आपको बतादो किस बार पार्वती अपने मूँ से सभी घरवालों को बताएगी कि सच्च में पार्वती ही परी है